Hi everyone, welcome to GEMCHEM. तो आज का वीडियो है हमारा एसिड और बेसिस पार्ट टू वीडियो, और यहाँ हम डील करेंगे order of acidity, that is कौन ज़्यादा एसिडिक है और कौन कम एसिडिक है। तो ये वाला वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पर, एसिड और बेसिस पार्ट वन, वो आप देख सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में भी दे दूँगी। तो ये वाला कॉन्सेप्ट हम सीखेंगे क्वेश्चन आंसर फॉर्म में। तो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट है ये वाला, ये ऑल एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं। तो हमको देखना है कार्बोक्सिलिक एसिड्स का कॉन्जुगेट बेस का स्टेबिलिटी, वो इम्पॉर्टेंट है। और हमको ये भी मालूम होना चाहिए कि सी एच थ्री कौन सा इफेक्ट शो करता है। कोई भी alkyl group, any alkyl group हमको शो करता है plus I effect. Plus I effect होता क्या है? प्लस इंडक्टिव इफेक्ट, जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट, ये वाला इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। तो अगर हम कॉन्जुगेट बेस ड्रॉ कर ले तो ये हम देख सकते हैं H C O O minus, यहाँ पर है C H three C O O minus, ये वाला है C H three C H two C O O minus, फिर है C H C H three C H three C O O minus, और लास्ट वाला है C C H three whole three C O O minus. तो अगर हम फोकस करें डोनेशन पर तो ये C H three electrons donate करेगा कार्बन के ऊपर और फिर वो जाएगा ऑक्सीजन के ऊपर, तो यहाँ पर ज़्यादा नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज इंक्रीज कर जाएगा। इससे क्या होगा कि कॉन्जुगेट बेस अनस्टेबल हो जाएगा, और अगर कॉन्जुगेट बेस अनस्टेबल हो गया तो ये नहीं चाहेगा कि ये फॉर्म हो, तो वहाँ पर एसिड फॉर्मेशन डिफ़िकल्ट हो जाएगा। अगर एसिड फॉर्मेशन डिफ़िकल्ट है तो उसका स्ट्रेंथ कम हो जाएगा। तो ये वाला ही कंसेप्ट है, ठीक है। तो अगर हम ये वाला देख लें तो इसके बाद हम जाएंगे C H three C H two C O O minus पर, तो वहाँ भी हम देख सकते हैं कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनेशन होगा, तो ये वाला डोनेट करेगा, ये वाला भी डोनेट करेगा, तो नेगेटिव चार्ज इंक्रीज कर जाएगा ये वाले कार्बन पर। तो अगर इंक्रीज कर गया तो यहाँ पर ये वाला कॉन्जुगेट बेस स्टेबल नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। सिमिलरली ये वाला, अगर हम ये वाला देख लें जो कि है दोनों सी एच थ्री है, तो ये दो सी एच थ्री डोनेट करेगा और इस वाले में थ्री सी एच थ्री डोनेट करेगा, तो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हो जाएगी। अगर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी कार्बन और ऑक्सीजन के ऊपर, तो कॉन्जुगेट बेस बिल्कुल भी स्टेबिलिटी गेन नहीं करेगा, तो उसका एसिड वाला पोर्शन स्ट्रेंथ में कम हो जाएगा, उसका स्ट्रेंथ सबसे कम होगा वो वाला एसिड। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि फाइव नंबर एसिड का स्ट्रेंथ सबसे कम है। उसके बाद आता है हमारा ये वाला जो कि है C H three C H two, क्योंकि यहाँ स्ट्रेट चेन पे है तो इस वाले में सबसे कम होगा एसिडिटी, तो यहाँ पर होगा हमारा नंबर थ्री। नेक्स्ट वाला आएगा नंबर फोर, उसके बाद आएगा नंबर टू और उसके बाद आएगा नंबर वन। तो अगर हम पी के देकर भी चेक करते हैं तो वो ये आता है three point seven seven, four point seven six, इस वाले में आता है फोर पॉइंट एट एट, फिर नेक्स्ट वाले में आता है फोर पॉइंट एट सिक्स और इस वाले में आता है हमारा फाइव पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो हम ऑलरेडी जान चुके हैं प्रीवियस वीडियो में कि पीके जितना ज़्यादा होगा एसिडिटी का स्ट्रेंथ उतना कम होगा, ठीक है। तो हमारा ऑर्डर करेक्ट है। तो ऐसे वाले में हमको ऐसा ही क्वेश्चन पूछता है कि show the acidity order, okay. तो दिस इज आवर आंसर। तो हम जाते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे। तो अगर ये वाला देख लो तो यहाँ पर एक नया कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा। पहले तो order of acidity according to hybridization हमको जानना है, ठीक है। एस पी हाइब्रिडाइज्ड वाला ज़्यादा एसिडिक होगा एस पी टू से और एस पी टू ज़्यादा एसिडिक होगा एस पी थ्री से। तो यहाँ से ही हमको मालूम चल रहा है कि यहाँ पर एसिडिटी का ऑर्डर कैसा होगा। तो यहाँ पर है हमारा एस पी हाइब्रिडाइज्ड कार्बन, ठीक है, यहाँ पर है S P two hybridized carbon. So ये हाइब्रिडाइजेशन होता क्या है अगर जानना चाहते हो तो वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पे, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे दूंगा, एक बार जाके देख लेना। तो यहाँ पर देखो कि ये वाला एस पी है तो फोर तो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा, नेक्स्ट वाला होगा थ्री। पर अगर हम वन और टू में देखें तो यहाँ पर हमको ढूंढना पड़ेगा कौन ज़्यादा एसिडिक होगा। तो जो कम स्टेबल होगा कॉन्जुगेट बेस वो वाला कम एसिडिक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर है एक दो तीन, एक दो तीन, यहाँ पर तीन कार्बन्स डोनेट कर रहा है और इसमें है एक दो तीन चार, चार कार्बन्स डोनेट कर रहा है। तो इस वाले में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन ये वाले कार्बन पे आ जाएगा, तो कॉन्जुगेट बेस कम स्टेबल होगा। अगर कॉन्जुगेट बेस कम स्टेबल होगा तो इसका एसिडिटी भी कम होगा। तो ये वाले में ये सबसे लास्ट आएगा, तो टू सबसे लास्ट है, उसके आगे है हमारा वन। तो अल्टीमेटली ये आंसर होगा। और अगर हम पीके देखकर चेक करना चाहें तो इसका पीके नंबर वन का पीके होगा 4.82, नेक्स्ट वाले का होगा 4.86, फिर बाद वाले का होगा 4.25 और ये वाला सबसे कम पीके है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा एसिडिक है 1.84। ठीक है, तो हमने क्या कॉन्सेप्ट सीखा, order of acidity depends on hybridization. फिर हम देखेंगे एक क्वेश्चन जहाँ पर कॉन्जुगेशन की बात आती है। तो अगर आप प्रीवियस वीडियो फॉलो कर चुके हैं तो ये वाला आसान है आपके लिए आंसर करना। कौन सा वाला ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड है, तो यहाँ देखो इस वाले में कॉन्जुगेट बेस अगर फॉर्म हो जाए तो कोई भी कॉन्जुगेशन नहीं होगा, पर अगर ये एरोमेटिक एसिड में अगर यहाँ पर कॉन्जुगेट बेस फॉर्म हो जाए तो यहाँ पर कॉन्जुगेशन पॉसिबल है। रेजोनेंस देखेंगे हम, डीलोकलाइजेशन भी देख पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कॉन्जुगेट बेस ज़्यादा स्टेबल होगा और हमने ऑलरेडी सीख चुका है कि अगर कॉन्जुगेट बेस ज़्यादा स्टेबल होगा तो वो वाला ज़्यादा एसिडिक होगा, तो ये वाला स्ट्रॉन्गर एसिडिक होगा, ये वाला particularly this one. Okay, this is the conjugate base and this is the strongest acid. Next वाले क्वेश्चन पे जाते हैं। अगर देखो हम चाहते हैं कि ये वाला ऑर्डर ऑफ एसिडिटी ये सब एसिड शो करे, that is HClO4 is greater acidic than HBr which is greater acidic than H2SO4 and then HCl and then HNO3, तो कौन सा सॉल्वेंट हमको लेना चाहिए, CH3COOH और ET3N। तो ये क्वेश्चन हम दोनों तरफ से आंसर कर सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, हमने देखा है कि solvent must be basic to show acidity, right, must be basic. तो इस वाले में हम जानते हैं कि CH3COOH एक वीक एसिड है पर वाटर में, ठीक है, ये वाटर इंपॉर्टेंट है।
तो किसी और सॉल्वेंट में ये भी एक्ट कर सकता है as base, but E T three N is always base. So ये वाला ऐसे भी आंसर कर सकते हैं कि हमको बेसिक चाहिए तो ई टी थ्री एन होगा, और एल्स हम ऐसे भी आंसर कर सकते हैं जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वो है लेवलिंग इफेक्ट। अगर तुम ले लो C H three C O H, तो ये C H three C O H कुछ तो प्रोटॉन छोड़ेगा, H प्लस तो छोड़ेगा। अगर ये H प्लस छोड़ रहा है तो यहाँ पर H C L O four और एच बी आर और H two S O four, जब भी ये एसिड का H प्लस डिसोशिएट होगा तो ये इस वाले H प्लस के साथ लेवल हो जाएगा। तो अगर लेवल हो गया तो all acids will show same strength in C H three O H, तो ये हम नहीं ले सकते क्योंकि स्ट्रेंथ सेम हो जाएगा। तो हमारा आंसर आना चाहिए ई टी थ्री एन। ठीक है, तो हम दोनों तरफ से अंडरस्टैंड कर सकते हैं, ये बेस है तो हम लेंगे और C H three C O H levelling effect show करेगा तो सब कुछ एक ही स्ट्रेंथ में आ जाएगा, जो हमने पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो इसके लिए C H three C O H कभी भी नहीं ले सकते हैं इस केस में। फिर हम जाते हैं नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर। यहाँ पर है हमारा तीन एसिड्स, पर कौन सा वाला स्ट्रॉन्गेस्ट है? तो यहाँ पर भी आता है एक कॉन्सेप्ट, जो भी हैलाइड आयन ले लो, ठीक है, वो शो करता है माइनस आई इफेक्ट, जो कि माइनस इंडक्टिव इफेक्ट, और होता है इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, वो इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो याद रखना, अगर वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है अपनी तरफ तो वो एक नेगेटिव आयन को स्टेबलाइज कर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि कॉन्जुगेट बेस को स्टेबलाइज कर रहा है। अगर हम वन बाई वन ड्रॉ कर ले तो ये वाला ऐसा है C H two C O O H, and if we remove H, अगर H रिमूव कर दें तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा। सिमिलरली इस वाले में C H two C H two C O O minus, इस वाले में C H three C H C L C O O minus. तो एक बार देख लो, यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा, इस वाले में भी खींचेगा, पर डिस्टेंस क्योंकि इंक्रीज कर रहा है इसके अंदर तो खींचना थोड़ा कम होगा। इस वाले केस में अगर तुम फॉलो करोगे तो देखोगे यहाँ पर सी एच थ्री है जो कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, और यहाँ पर है क्लोरीन जो कि इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप है, और वो भी है सेम पोजीशन पर। तो इसमें इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो जाएगा, ये देगा ये खींचेगा, तो टोटल इफेक्ट न्यूट्रलाइज हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा कौन स्टेबलाइज होगा? वन वाला। तो आंसर क्या आएगा? कौन वाला सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है? वन वाला सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है। This is the answer. Clear?
नेक्स्ट वाले में हम देखेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंपैरिजन। तो अगर हम ये देखें और ये वाला देखें, सिर्फ चेंज है फ्लोरीन और क्लोरीन में। तो याद रखना जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो उतने अच्छे से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा। Electron withdrawal will be nice, right. तो इससे फ़ायदा क्या होगा, कॉन्जुगेट बेस उतना ही स्टेबलाइज होगा, तो एसिडिटी उसका एसिड का उतना ही ज़्यादा होगा। तो अगर हम ये वाला केस देखें तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होता है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन से। तो अगर हम ये पैटर्न फॉलो करें तो हमको मालूम होगा कि this will be the strongest acid, क्योंकि इसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है। ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा most effectively in conjugate base. और इसका कॉन्जुगेट बेस क्या होगा, अगर हम लिखें तो सी एफ, एफ इधर, एफ इधर और ये सी ओ ओ माइनस होगा, ठीक है। नेक्स्ट वाला हम जाते हैं, ये वाला सब्सटीट्यूटेड Aliphatic एसिड है और वो प्रीवियस दो क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट ही लगेगा। तो अगर हम फर्स्ट वाला चेक करें तो ये वाला अल्काइल ग्रुप है तो ये डोनेट करेगा, तो ये डिस्टेबलाइज कर देगा कॉन्जुगेट बेस को, राइट। और नेक्स्ट वाले में हम हैं fluorine, chlorine, bromine, iodine, just ये वाला चेंज हो रहा है सी एच थ्री के जगह। तो अगर हम ये सब अरेंज करना चाहें तो कैसा होगा, one will be least acidic, next आएगा हमारा आयोडीन क्योंकि उसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे कम है in fluorine, chlorine, bromine, iodine में से। नेक्स्ट आएगा ब्रोमीन, नेक्स्ट आएगा हमारा क्लोरीन और नेक्स्ट आएगा हमारा फ्लोरीन। और याद रखना ये वाला दैट इज सिक्स एंड सेवन, इनमें दो हैलोजन प्रेजेंट है और तीन हैलोजन प्रेजेंट है। तो अगर दो और तीन हैलोजन प्रेजेंट है तो इसका इफेक्ट तो ज़्यादा होगा इन टू थ्री फोर फाइव से। सो इस वाले में खींचातानी ज़्यादा होगी जो कि सेवन है क्योंकि यहाँ तीन क्लोरीन है और इसमें थोड़ा सा कम देन सेवन। तो अल्टीमेटली हमारा क्या आएगा, ये वाला हो जाएगा, यहाँ पर टू होगा, फिर आएगा हमारा सिक्स, देन हमारा आएगा सेवन। तो ये लग गया, ये इजी था। ऐसे ही हम नेक्स्ट वाले को चेक पॉइंट में करेंगे। तो एक स्क्रीनशॉट ले लो और मुझे आंसर बता देना कमेंट सेक्शन में, और नेक्स्ट वीडियो में मैं ये सॉल्व करवा दूंगी। तो ये वाला अरेंज करना पड़ेगा इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एसिडिटी में, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने एक चेक पॉइंट दिया था, ठीक है, तो उसका आंसर ये वाला है। तो एक बार देख लो, अगर ठीक हुआ है तो बहुत अच्छा, अगर गलत हो गया तो जस्ट करेक्ट कर लेना। तो आज के लिए इतना ही, होप आपको अच्छा लगा होगा। Forget to like, share, subscribe and comment.